Hello students, welcome to IGNOU buddy. तो देखिए, आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं आपके जून 2023 term end exam result की। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि IGNOU की तरफ से आपके जून 2023 term end exam के जो रिजल्ट है उसके चार अपडेट को पब्लिश कर दिया गया है। तो यहाँ पर जब आपका लास्ट अपडेट आया था तो वो आया था आपका 6 जुलाई को, और 6 जुलाई के बाद कोई भी अपडेट IGNOU की तरफ से नहीं आया है। अब देखना यह है कि जो नेक्स्ट अपडेट है वो कब आता है, लेकिन अभी भी उन स्टूडेंट्स का result update नहीं हुआ है जिन्होंने अर्ली डिक्लेरेशन ऑफ रिजल्ट के लिए अप्लाई नहीं किया था। केवल उन्हीं स्टूडेंट्स का result update अभी तक किया गया है जिन्होंने अर्ली डिक्लेरेशन ऑफ रिजल्ट के लिए अप्लाई किया था। तो देखिए, बाकी जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए मैं एक बात कहना चाहूँगा कि आपका भी result update किया जाएगा, लेकिन पहले वो स्टूडेंट जिन्होंने अर्ली डिक्लेरेशन ऑफ रिजल्ट के लिए अप्लाई किया है उनका result update पहले किया जाता है, क्योंकि वो लास्ट ईयर में है, उनने जो फीस है वो एक्स्ट्रा पे की है उसके लिए, तो उनका result पहले अपडेट किया जाता है सैडली, लेकिन ऐसा ही होता है IGNOU में। तो आपका भी result जल्दी ही अपडेट किया जाएगा। लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपका कौन सा इवेलुएशन centre है जो सबसे फास्ट result update करते हैं। तो मैं उन्हीं इवेलुएशन सेंटर्स के बारे में आपको डिटेल में बताऊंगा, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देख लेना। लेकिन उससे पहले अगर आपने IGNOU buddy channel को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो IGNOU से रिलेटेड हर अपडेट और इन्फॉर्मेशन के लिए IGNOU buddy channel को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। तो देखिए, सबसे पहले तो जो IGNOU में आपके इवेलुएशन सेंटर्स होते हैं वो आपके अलग-अलग होते हैं, हर आपके एग्ज़ाम सेंटर के हिसाब से, आपकी जो लोकेशन है उसके हिसाब से आपके इवेलुएशन सेंटर्स अलग-अलग होते हैं। तो IGNOU में ऐसा नहीं है कि कुछ हज़ार स्टूडेंट्स हैं, लाखों स्टूडेंट्स हर साल एग्ज़ाम देते हैं, और ऐसा पॉसिबल नहीं है कि एक साथ लाखों स्टूडेंट्स के जो कॉपीज़ हैं वो एक ही इवेलुएशन सेंटर्स पर चेक हो जाएं। तो अलग-अलग लोकेशन के हिसाब से अलग-अलग इवेलुएशन सेंटर्स हैं। तो कौन से ऐसे इवेलुएशन सेंटर्स हैं जो बाकियों के मुकाबले फास्ट result update करते हैं? ऐसा कहीं ऑफिशियल तो नहीं है, लेकिन ऐसा देखा गया है कि स्टूडेंट्स का जो result है वो इन इवेलुएशन सेंटर्स से जल्दी आ जाता है। तो मैं आपको बता देता हूँ कौन से ऐसे इवेलुएशन सेंटर्स हैं। तो देखिए, ये इवेलुएशन सेंटर्स की लिस्ट मेरे पास है यहाँ पर। तो इसमें से सबसे पहला तो भोपाल इवेलुएशन centre है जो वो सबसे फास्ट result update करता है, और जो दूसरा इवेलुएशन centre है जो फास्ट result update करता है वो है दिल्ली का इवेलुएशन centre. ये इवेलुएशन centre भी फास्ट result update करता है। और जो लास्ट और मेरा फेवरेट है वो है आपका लखनऊ का इवेलुएशन centre.
ये जो लखनऊ का इवैल्यूएशन सेंटर है, ये फास्ट result update तो करता ही है, लेकिन अगर आप इनको कांटेक्ट भी करना चाहोगे किसी भी प्रॉब्लम के लिए तो इनकी सबसे अच्छी बात यह है कि ये आपको रेस्पॉन्स ज़रूर देते हैं। अगर आप इनको कॉल करोगे तो इनकी कॉल भी चांसेस हैं कि ये उठाएँगे, लेकिन अगर आप इनको मेल करते हो तो मेल में आपको ये रिप्लाई ज़रूर देते हैं। तो ये सबसे अच्छी चीज़ लगती है मेरे को इस इवेलुएशन सेंटर की, क्योंकि IGNOU में जैसा कि आप जानते हो कि कांटेक्ट करने पर जवाब आता नहीं है, रेस्पॉन्स मिलता नहीं है, लेकिन इस इवेलुएशन सेंटर पर मैंने कई बार कांटेक्ट किया है, लेकिन इनका जो रेस्पॉन्स है वो आ जाता है दो तीन दिन बाद। तो ये सबसे अच्छी चीज़ है इस इवेलुएशन सेंटर की, और रिज़ल्ट भी लखनऊ इवेलुएशन सेंटर की तरफ से सबसे जल्दी अपडेट किया जाता है। तो अगर आप इन तीन में से किसी भी इवेलुएशन सेंटर से बिलोंग करते हो तो चांसेस हैं कि आपका रिज़ल्ट जल्दी अपडेट किया जाएगा, क्योंकि इन इवेलुएशन सेंटर का जो ट्रैक रिकॉर्ड है वो काफ़ी सही है, तो चांसेस हैं कि आपका रिज़ल्ट जल्दी अपडेट हो सकता है। और मैं आपको यही कहना चाहूँगा कि जो भी स्टूडेंट्स वेट कर रहे हैं अपने रिज़ल्ट का, देखिए IGNOU में आपका जो नॉर्मली रिज़ल्ट है वो एक महीने बाद अपडेट होना स्टार्ट हो जाता है, जो कि हो भी चुका है। 28 दिन बाद ही अपडेट आ गया था IGNOU के फर्स्ट अपडेट का, लेकिन वो अर्ली डिक्लेरेशन ऑफ रिजल्ट का था। तो बाकी स्टूडेंट भी वेट करो, आपका भी रिजल्ट जल्दी ही अपडेट किया जाएगा, क्योंकि IGNOU में जो नेक्स्ट टर्म है जैसे कि जुलाई 2023 का, वो सेकंड स्टार्ट हो गया है और उसके लिए एडमिशन भी लेना होगा स्टूडेंट्स को। तो IGNOU की तरफ से कोशिश की जा रही है कि जल्दी से जल्दी result update किया जाए। तो आप वेट करो और जब भी result का अपडेट आएगा तो मैं आपको इस चैनल पर ज़रूर अपडेट कर दूंगा। तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखना। तो अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी है तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करना और IGNOU से रिलेटेड हर अपडेट और इन्फॉर्मेशन के लिए IGNOU buddy चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। So thanks for watching this video, thank you so much.